Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashishawasthi. जैसे आपको पता होगा टेन एम पे हम बहुत important सीरीज लेके आते हैं, ओके, और उसमें हम एमसीक्यू क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। और आज हमारा टॉपिक जो है that is medieval history. So medieval history के एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे, याद रखिएगा। लेक्चर नंबर 77 है, ऑलरेडी 76 लेक्चर आ चुके हैं। उनकी लिंक मैंने Playlist में, Playlist की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है, तो प्रीवियस लेक्चर्स भी आप देख सकते हैं जहां पर हर इंडिविजुअल सब्जेक्ट से हमने क्वेश्चंस कवर किए हुए हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं MEDIEVAL HISTORY के कौन से क्वेश्चंस हैं और आपको कितने क्वेश्चंस बनते हैं। ओके, ऑफकोर्स के साथ साथ Current Affairs के भी कुछ क्वेश्चंस होंगे। ओके, रिमेंबर, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस लेक्चर को एंड तक जरूर देखिएगा, तब आपको वो समझ में आएगा लेक्चर की वैल्यू क्या है। ओके, और एंड तक अगर आप देखते हो फिर अगर वीडियो पसंद आता तो ही लाइक करिएगा, वरना उससे पहले मत लाइक करना। ओके, याद रखिएगा, आप एक एप्लीकेशन है हमारा dewashish classes, ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा ऐप का लिंक मिल जाएगा। आपको आप सबसे पहले डाउनलोड कर लें, जहां पर आपको हमारे अदर कोर्सेज के बारे में, UPSC state सर्विसेज के बारे में आपको हमारे इस एप्लीकेशन में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं MEDIEVAL HISTORY के एमसीक्यू क्वेश्चंस। ओके, पहला क्वेश्चन जो है, क्या देखिए ऐसे ही क्वेश्चन इस साल UPSC के Prelims 2021 में आया था, इसी तरह का कोई क्वेश्चन था। याद रखिए, which one of the following statement is incorrect. ठीक है, अजंता केव्स की इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, है ना, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में ऑलरेडी। पहले मैंने अजंता जो है रॉकेट केव्स है, जो कि सह्याद्री रेंजेस जो है, याद रखिएगा सह्याद्री रेंजेस में लोकेटेड है, पहला स्टेटमेंट है। दूसरा, ये केव्स जो है यहाँ पर फ्रेस्को पेंटिंग्स हैं। ओके, थर्ड, इस केव में बुद्धिज्म और जैनिज्म की केव्स हैं। और फोर्थ स्टेटमेंट है developed in the period between 200 BC से लेके 650 एडी के बीच में डेवलप हुई है। ओके, अब आपको बताना है। सबसे पहले तो मैं एक होमवर्क आपको दे रहा हूं। अजंता केव्स ऑफकोर्स महाराष्ट्र में है, एक बहुत फेमस रिवर है जिसके अराउंड ये केव्स बनी हुई है। उस रिवर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए, किस रिवर के अराउंड अजंता केव्स बनी है। ओके, अब इसमें से कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, याद रखिएगा यहाँ पर केस बुद्धिज्म की है ना कि जैनिज्म की। रिमेंबर, सो करेक्ट आंसर है बुद्धिज्म होना चाहिए, जैनिज्म लिख दिया वो गलत है। तो C is the incorrect statement, rest A B और डी स्टेटमेंट सही थे। आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है किस रिवर पर यह अजंता केव जो है वो लोकेटेड है महाराष्ट्र में। ओके, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड, स्टैटिक क्वेश्चन है, हो सकता है थोड़ा टिपिकल सा लगे बट आपको अपनी नॉलेज में ऐड करना है। ओके, छत्रपति शिवाजी महाराज की हम बात करें तो उनके रिलेटेड ही क्वेश्चन है कि which of the following saint was the contemporary, मतलब शिवाजी के टाइम पर याद रखिएगा वो कंटेम्प्ररी थे। ओके, ये आपको बताना है। तो तुकाराम, नामदेव, रविदास और गोरा, रिमेंबर। तो ये स्टैटिक क्वेश्चन है, आई अंडरस्टैंड स्टैटिक क्वेश्चन हमें जनरली हम गलत कर देते हैं, इसलिए इस सीरीज का मतलब ये है कि हमें स्टैटिक क्वेश्चंस पे भी ध्यान देना है। ओके, तो बताइए कौन कंटेम्प्रेरी थे शिवाजी के टाइम पर? Yes, the correct answer is that is option number A, Tukaram. Remember, इसके हम डिटेल जो है तुकाराम के बारे में याद रखिए वो मैंने यहाँ पर मेंशन कर दी है। ये एक भक्ति सेंट थे, रिमेंबर महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे और शिवाजी के कंटेम्प्रेरी रहे हैं। ओके, इनके हम डिटेल्स आपको मिल जाएगी, आप पढ़ सकते हैं। ओके, पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल हो जाएगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड।
Very important question, this types of question UPSC जरूर फ्रेम करता है। Which among the following was the chief port, एक बहुत important पोर्ट का नाम मैंने पूछा है, जो गोलकोंडा, गोलकोंडा एम्पायर जो था वहां पर ये पोर्ट लोकेटेड है, रिमेंबर, ठीक है। और प्रेजेंटली ये कलमकारी पेंटिंग बड़ी फेमस पेंटिंग्स है, याद है कलमकारी पेंटिंग्स आपको बता देता हूँ, ये आंध्र प्रदेश में बहुत फेमस पेंटिंग्स है, ओके, ब्लॉक पेंटिंग्स भी कहते हैं इनको हम, ओके। अभी वो जगह जो है वो कलमकारी पेंटिंग्स के लिए भी फेमस है। आपको बताना उस पोर्ट का नाम कौन सा है, ठीक है। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप चारों ऑप्शंस को याद कर सकते हैं, ओके। कलमकारी पेंटिंग बहुत फेमस है, याद रखिएगा, मैंने पेंटिंग्स में art and culture में पढ़ा रखा है, आप चाहें तो ऐप में जाकर art and culture के लेक्चर्स देख सकते हैं, वहां मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है, ओके। करेक्ट आंसर जो है that is option number B, याद रखिएगा। अ, मछलीपट्टनम, याद रखिएगा। तो मछलीपट्टनम जो है that is a place, remember, ठीक है, जो फेमस है किसके लिए, एक important पोर्ट है किसका, गोलकोंडा अंपायर का। तो correct answer option number B है। डिटेल्स अगेन मैंने यहाँ मेंशन कर दी है, आप पीडीएफ से पढ़ सकते हैं। अभी हम आगे बढ़ते हैं, ओके। चलिए, तो एक बहुत important पोर्ट है, याद रखिएगा, अ, मछलीपट्टनम, जहां पर कलमकारी पेंटिंग्स के लिए भी बहुत फेमस है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ऐहोल इंस्क्रिप्शन। ऐहोल बहुत फेमस प्लेस भी है, रिमेंबर, है ना। अ, वो बता दूं मैं, कर्नाटका में है ऐहोल, ओके। मैंने पूछा है बहुत famous inscription Aihole inscription, Aihole capital भी रही है, किसकी रही है यही तो आपको बताना है, और ऐहोल इंस्क्रिप्शंस भी वहां लोकेटेड है, रिमेंबर। तो मैंने पूछा is the, uh, cradle of Indian architecture, Aihole inscription is the cradle of Indian architecture. ये याद रखिए, ये was issued under the region of, किस रीजन के टाइम पर ऐहोल इंस्क्रिप्शंस जो हैं वो इशूड किए गए हैं। ऑप्शन है चालुक्यास, पल्लवास, राष्ट्रकूटास या चोलास। तो important है ऐहोल इंस्क्रिप्शन, बहुत फेमस क्वेश्चन, आप इसको याद कर लीजिए। Aihole was the capital of Chalukyas, remember. Correct answer option number A है। ऐहोल इंस्क्रिप्शन याद रखिए, यहाँ पर, अ, मैंने, अ, लिख भी रखा है, Aihole was the first capital of Chalukyas, remember. यहाँ पर बहुत सारे टेम्पल्स आप देखोगे, अ, यहाँ पर लोकेटेड है, ओके। और यहीं पर ऐहोल इंस्क्रिप्शन भी आपको देखने को मिलेगा। एक बहुत फेमस टेम्पल है बिगुती टेम्पल, रिमेंबर, जो ऐहोल इंस्क्रिप्शन के लिए बहुत फेमस है, रिमेंबर। इसे पूरा सब कुछ मेंशन है, याद रखिए इस इंस्क्रिप्शन में, अ, सिग्निफिकेंस है history ऑफ इंडिया की, विटनेस मेनी हिस्टोरिकल इवेंट्स वगैरह जो चालुक्यास के थे वो सब इस ऐहोल इंस्क्रिप्शन में मेंशन है, ओके। तो important प्लेस है ऐहोल, जो कि रिमेंबर important प्लेस कैपिटल रही है किसकी, चालुक्यास की, ओके। चलिए next question number fifth, this is important. UPSC इस तरह भी क्वेश्चन फ्रेम करता है कि आपको एक पर्टिकुलर टर्म दे देगा, बोलेगा ये टर्म जो है, अ, किससे रिलेटेड है, ओके। ऐसे यहाँ लिखा हुंडीज, रिमेंबर, पेपर मनी है, बिल्स ऑफ एक्सचेंज है, बार्टर एक्सचेंज है, ये नन ऑफ द अबव है। तो अब ये हो जाता है टिपिकल क्वेश्चन, अगर हमने नहीं पढ़ा हो तो मैं आपको बता दूं, hundis are very famous, remember. आप यहाँ पर इमेज देख रहे होंगे मेरे सामने, एक हुंडी का एग्जाम्पल है, याद रखिएगा। यहाँ पर एक तरीके से एक पेपर दे दिया जाता है जहाँ पर मेंशन कर दिया जाता है इतना पैसा जो है फॉर एग्जाम्पल इस पर्सन को दे दिया जाए, तो ये इस पेपर को लेके जाते हैं और वहां देते हैं और उनको बदले में उतना मनी मिल जाता है। मतलब it's a type of bill of exchange, याद रखिएगा, it's a type of bill of exchange, remember. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। मैंने मेंशन भी कर रखा है, hundis as an unconditional order in writing made by a person directing another to pay a certain sum of money to a person named in the order. तो उसे मेंशन रहता है किस पर्सन को कितना पैसा देना है, तो दे दिया जाता है। इसे बिल्स ऑफ एक्सचेंज करते हैं। MEDIEVAL HISTORY में ये हुंडीज बहुत फेमस था, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, ओके।
चलिए next question number six, GT road की बात की जाए तो शेरशाह सूरी का नाम जरूर दिमाग में आता है। Grand Trunk Road, okay, was rebuilt by Sher Shah to connect which of the following places of western and eastern region of India respectively. Western और ईस्टर्न रीजन को कनेक्ट करने का काम किया है, तो किस कौन से रीजन्स को कनेक्ट किया, जैसे कि Agra to Bengal, Delhi to Bengal, okay, Jammu and Kashmir to Delhi, okay, river Indus to, uh, Sonargaon in Bengal. तो आप देखिए इसको सॉल्व कैसे किया जा सकता है। आगरा टू बंगाल तो नहीं होगा, आपको ही पता आगरा टू बंगाल नहीं है, दिल्ली टू बंगाल भी नहीं है, remember. Jammu and Kashmir to Delhi ऐसा भी नहीं है। Yes, the correct answer is river Indus से लेके याद रखिए सोनार गांव इन बंगाल तक इसकी कनेक्टिविटी है जीटी रोड की। बहुत फेमस क्वेश्चन है ये, यहाँ पर ऑप्शन देख के आपको सॉल्व करना था, याद नहीं करना था। ओके, तो correct answer that is option number A. Remember इसके हम डिटेल्स मेंशन है, शेरशाह सूरी के बहुत important पर्सनालिटी है, इससे क्वेश्चन भी फ्रेम किए जाते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, ये भी एक स्टैटिक क्वेश्चन मैंने पूछा है, कौन सी लैंग्वेज को वॉज पॉपुलरली नोन एज दक्षिणी? याद रखिएगा MEDIEVAL HISTORY में इसको दक्षिणी के नाम से जानते हैं। आपको बताना है कौन सी, अ, फेमस लैंग्वेज है जिसको दक्षिणी के नाम से फेमस है। रिमेंबर तेलुगु, उर्दू, कन्नड़ या क्लासिक संस्कृत। ओके, अब दक्षिणी देख रहे हैं तो कुछ लोग सोच रहे होंगे sir it's going to be Sanskrit, maybe, okay, नहीं सुना होगा मे बी, ऐसा नहीं है, याद रखिएगा। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है, उर्दू। रिमेंबर, सो उर्दू है जिसको दक्षिणी बोला जाता था। रिमेंबर मैंने बताया दिल्ली में जब कॉन्क्वेस्ट हो जाता है उर्दू वॉज बॉर्न आउट, मतलब इंटरेक्शन हो जाता है, रिमेंबर, है ना, तुर्की सेटलर्स आते हैं, आपस में बात होती है, याद रखिएगा। तो दक्षिणी बोला जाता था किसको? उर्दू लैंग्वेज को। तो correct answer that is option number B. ठीक है, स्टैटिक क्वेश्चन है, स्टैटिक क्वेश्चन important होते हैं एग्जाम में, क्योंकि वहां पर आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, तो जितना याद कर सको, history तो वैसे भी याद करना पड़ता है, देखो याद करनी पड़ेंगी आपको चीजें। ओके, तो यहाँ पर अभी हमारे तीन क्वेश्चन और हैं Current Affairs के, बट उससे पहले मैं आपको बता दूं मेरा एनसीईआरटी के लेक्चर्स चल रहे हैं। अगर आप मेरे एनसीईआरटी के लेक्चर्स देखना चाहते हैं जहाँ मैं पूरी कंप्लीट एनसीईआरटी सारे सब्जेक्ट में कंप्लीट करा रहा हूँ, एक बार आप एप्लीकेशन को मेरे विजिट करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका लिंक दिया हुआ है, जहां पर आप जाकर मेरे एनसीईआरटी के कोर्सेज जो अभी रन कर रहे हैं वो आप देख सकते हैं, आपके एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल होंगे, रिमेंबर। ओके, तो एक बार ऐप को जरूर डाउनलोड करें। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ Current Affairs के क्वेश्चन हो जाए। अभी रिसेंटली फॉरेस्ट की रिपोर्ट आई है, रिमेंबर, है ना, तो फॉरेस्ट रिपोर्ट में कुछ स्टेटमेंट आए हैं, वही मैंने पूछ लिया है। पहला स्टेटमेंट है मध्य प्रदेश में लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर है कंट्री का, अभी लेटेस्ट रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग पूछ रहा हूँ। Arunachal Pradesh has the highest forest cover as percentage, percentage के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा फॉरेस्ट कवर अरुणाचल प्रदेश में है। थर्ड स्टेटमेंट है इंडिया का जो फॉरेस्ट कवर है या ट्री कवर कह लीजिए वो ना वन थर्ड हो गया, वन थर्ड मतलब 33% अब हो गया है geographical area of the country के। ओके, तो आपको करेक्ट आंसर बताना है। ओके, तो जो मध्य प्रदेश से होंगे उनको पता होगा सबसे ज्यादा फॉरेस्ट अगर देखा है तो यस, अभी लेटेस्ट रिपोर्ट में भी मध्य प्रदेश ही रैंक वन पर है, रिमेंबर, तो one is the correct. But percentage के अकॉर्डिंग मिजोरम रैंक वन पर है, ना कि अरुणाचल प्रदेश, रिमेंबर। तो सेकंड स्टेटमेंट है रॉन्ग, रिमेंबर, आपका सीधे आंसर आता है दैट इज ए ओनली, क्योंकि वन थर्ड नहीं है, अभी 33% नहीं हुआ है forest cover, it is around 24%, remember 24.62% अभी टोटल फॉरेस्ट हुआ है इंडिया का, रिमेंबर। और मिजोरम मैंने बताया परसेंटेज वाइज रैंक वन पर है, अरुणाचल रैंक टू पर है, रिमेंबर, ठीक है। और सबसे ज्यादा फॉरेस्ट में मध्य प्रदेश रैंक वन पर है और सेकंड रैंक पर अरुणाचल प्रदेश है, तो परसेंटेज में भी रैंक टू पर भी है और ओवरऑल टोटल फॉरेस्ट में भी अरुणाचल प्रदेश रैंक टू पर है। ओके, तो रिसेंटली रिपोर्ट आई है इसलिए मैंने क्वेश्चन फ्रेम किया। ओके, नेक्स्ट नाइन डैश लाइन, ये भी बड़ा न्यूज में रहती है, नाइन डैश लाइन। ओके, मैंने बताया बहुत बार न्यूज में रहती है, ये किस कंटेक्स्ट में यूज किया था nine dash line, remember Middle East में, साउथ चाइना सी में, हॉर्न ऑफ अफ्रीका बड़ा फेमस है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका मैंने पढ़ाया हुआ है, या इंडो पैसिफिक रीजन में नाइन डैश लाइन ये कहां पर है, ठीक है। तो अगर आपने थोड़ा सा चाइना के बारे में पढ़ा होगा इंटरनेशनल रिलेशंस में, तो यस साउथ चाइना सी में आप देखिए बहुत डिबेट है, चाइना कुछ पार्ट कहती जो उसका है, याद रखिएगा, तो उस पर डिबेट होता रहता है। Remember this is a nine dash line. Okay, तो यहाँ पर जो कंट्रीज है फिलीपींस वगैरह आपस में बहुत ही डिस्प्यूटेड चलता रहता है with China, remember. But nine dash line कहाँ पर है, that is located where, that is at South China Sea, remember. तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है। ओके, लास्ट क्वेश्चन important है, सियाचिन ग्लेशियर की मैं बात करूं, इसकी लोकेशन भी important है, मैं मैप में आपको दिखाऊंगा। मैंने पूछा है सियाचिन ग्लेशियर लोकेटेड कहां पर है। देखिए अब आपको पता होता है अक्साई चिन किधर है, मैंने बोला अक्साई चिन के ईस्ट में। ओके, याद रखिएगा शक्सगाम वैली जो है उसके वेस्ट में, ओके, गिलगित के नॉर्थ में, या तो north of Nubra valley. Okay, तो these are the four option. अब सियाचिन ग्लेशियर कहाँ लोकेटेड है, इसकी लोकेशन कहाँ है, चलिए मैं आपको इसकी एक बार लोकेशन एकदम क्लियर कर देता हूँ। करेक्ट आंसर जो है नुब्रा वैली के नॉर्थ पर, रिमेंबर। ये बाकी तीनों गलत दिए हुए हैं, कैसे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये है आपका अक्साई चिन, रिमेंबर। तो अक्साई, ये है आपका सियाचिन ग्लेशियर। तो आप देख रहे होंगे सियाचिन ग्लेशियर के वेस्ट में अक्साई चिन के सियाचिन ग्लेशियर है, ना कि ईस्ट में। तो वो स्टेटमेंट तो हो गया रॉन्ग, क्योंकि यहां पर लिखा था east of Aksai Chin, west of Shaksgam valley, remember. तो देखिए ये है आपकी ये वैली है, रिमेंबर। तो रिमेंबर ये आपके ईस्ट में अगर आप देखेंगे आपको मिलेगा सियाचिन ग्लेशियर, वेस्ट में तो आपको गिलगित दिख जाएगा, और गिलगित के नॉर्थ में तो है ही नहीं, बिल्कुल ही गलत हो गया। ये है आपकी नुब्रा वैली, देखिए मैं आपको बताता हूँ, this is your Nubra valley, remember. तो इसी के नॉर्थ में आप देखेंगे तो आपको सियाचिन ग्लेशियर देखने को मिलेगा, रिमेंबर। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर डी है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये मैप important है, याद है लद्दाख ये है आपका अक्साई चिन है, सियाचिन ग्लेशियर है, गिलगित है, कश्मीर है, जम्मू है, रिमेंबर, ठीक है। और ये याद रखिए सियाचिन ग्लेशियर है और ये शक्सगाम ट्रैक्ट है, remember this is also important. Ceded by China to ceded by Pakistan to China in 1963, ये चाइना को दे दिया गया है बाय पाकिस्तान, तो ये भी important है, याद रखिएगा। तो ये सब प्लेसेस जम्मू एंड कश्मीर के अराउंड और लद्दाख के अराउंड important हो जाती हैं, तो इसको जरूर गो थ्रू करना है अपन को। ओके, तो यहाँ पर हमारे टेन क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको क्वेश्चंस बने होंगे। अब बताइए वीडियो देखने के बाद आपने कुछ सीखा, कुछ नए टर्म्स आपने सीखे, तुरंत वीडियो को लाइक कर दो अगर ऐसा कुछ हुआ है तो, रिमेंबर, ठीक है। और आप हमारे कंप्लीट कोर्स को प्रिपरेशन करना चाहते हैं स्टार्टिंग से, याद रखिएगा, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, UPSC pre plus mains 2022 plus even जो इस बार MPPSC मेंस का एग्जाम देने वाले हैं, रिमेंबर, उनके लिए भी हमारा कोर्सेज अवेलेबल है। आप हमारे एप्लीकेशन में जा सकते हैं और ज़रूर हमारे कोर्सेज को विजिट करें। कोई डाउट क्वेरी है, कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन है, किस तरह प्रिपरेशन करनी है मैं आपको गाइड करूंगा, तो आप ज़रूर कॉल कर सकते हैं, रिमेंबर। ओके, तो यहाँ पर हमारी सीरीज जो थी टेन ए एम की वो कंप्लीट होती है। आई होप टेन क्वेश्चंस आपने देखे होंगे, बहुत कुछ सीखा भी होगा। ओके, वीडियो को लाइक जरूर करिए, प्लस चैनल में फर्स्ट टाइम आए सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आपको कोई डाउट क्वेरीज हैं, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ओके, प्लस हमने आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, वो भी आप ले सकते हैं। और प्लस इसकी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अवेलेबल हो जाएगी, उसके लिए आप हमको व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you.